Hello everyone, welcome you all in our online learning platform Let's Study India. आज के इस वीडियो में हम protein targeting को आगे बढ़ाएंगे, जिसमें हम आज पढ़ेंगे कि protein targeting from ER to Golgi, ER से गोल्जी में प्रोटीन्स का जो ट्रांसपोर्ट होता है वो कैसे होता है, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में हमने protein targeting के जो दो, अम, पाथवेज थे वो दोनों पाथवेज को हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है। जिसको भी देखना है वो प्लेलिस्ट में जाकर के इसके पहले वाली वीडियोस देख सकता है। आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं कि protein targeting from ER to Golgi, ER से गोल्जी तक पहुंचाने में प्रोटीन कैसे उसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है, किन किन प्रोटीन्स, किन किन एडिशनल प्रोटीन्स का यूज होता है, कैसे होता है, ये सारी चीजें आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो अगर हम बात कर लें तो जैसे आप ये मानिए कि मान लीजिए कि ये ईआर की मेम्ब्रेन है, ये एक ईआर है, यहां से गोल्जी तक को, गोल्जी तक प्रोटीन को ट्रांसफर करना है। तो ईआर में जो प्रोटीन्स होंगी इन प्रोटीन को इसमें से निकाल करके यहां तक पहुंचाना है, ठीक। तो आप खुद सोचो, किसी चीज को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए किसी एक कैरियर की जरूरत पड़ती है। अगर मान लीजिए सपोज करिए यहाँ पे एक बॉटल रखा हो, अगर मुझे यहाँ से इस बॉटल को उठा करके दूसरे रूम में ट्रांसफर करना हो तो मैं इसको यहाँ से उठाऊंगी, फिर लेकर के जाऊंगी इस रूम के बाहर, इस रूम के बाहर, फिर उस रूम के अंदर वहां से उसको ट्रांसफर करूंगी। सेम उसी तरीके से चीजें यहाँ पे भी होती हैं। अगर ईआर में ये जो प्रोटीन प्रेजेंट है, इस प्रोटीन को गोल्जी तक पहुंचना है तो होगा क्या कि ये प्रोटीन जो है, ये जो भी प्रोटीन होगा उसका रिसेप्टर प्रेजेंट होगा इस मेम्ब्रेन पे। प्रोटीन कहाँ प्रेजेंट होगा? प्रोटीन तो ल्यूमेन में प्रेजेंट होगा, ईआर के ल्यूमेन में प्रोटीन प्रेजेंट है। अब क्या होगा, उस प्रोटीन का रिसेप्टर जो होगा वो कहाँ प्रेजेंट होगा? वो ईआर के मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होगा। अब ये रिसेप्टर जो है, भाई रिसेप्टर क्या होते हैं? स्पेसिफिक होते हैं, सबस्टेंस स्पेसिफिक होते हैं ना। तो ये रिसेप्टर इसी प्रोटीन के लिए है, तो वो इस प्रोटीन को रिसीव कर लेगा। अब क्या हो रहा है, जो चीजें ल्यूमेन में थी वो रिसेप्टर पे, मतलब रिसेप्टर पे बाइंड होने के बाद मेम्ब्रेन पे आ गई। बीचों बीच जो इस ल्यूमेन में थी प्रोटीन वो किनारे तो आ गई मेम्ब्रेन से, लेकिन अब इसको इस मेम्ब्रेन से निकलना है, साइटोप्लाज्म में आना है। साइटोप्लाज्म में आने के बाद तब कहीं जाकर के वो गोल्जी के पास पहुंच पाएगा। तो उसके बाद क्या होता है कि इस मेम्ब्रेन में ना जब प्रोटीन का बाइंड हो जाता है रिसेप्टर से, जब कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो जाता है, तो उस कॉम्प्लेक्स के फॉर्मेशन के बाद क्या होता है, इस मेम्ब्रेन में वेसाइकल्स बनने लगते हैं।
इस मेम्ब्रेन से वेसाइकल का बनना फॉर्मेशन, मतलब एक बर्डिंग होने लगती है, एक बर्ड लाइक सिचुएशंस होने लगती हैं। जैसे मान लीजिए कि ये मेम्ब्रेन है, जब यहाँ पे प्रोटीन आकर के बाइंड कर जाएगा तो अब यहाँ पे क्या होगा, बर्ड लाइक सिचुएशन देखने को हमें मिलेगी, बर्डिंग बनना स्टार्ट हो जाएगा। फिर ये जो रिसेप्टर है प्रोटीन को बाइंड किया हुआ, ये रिसेप्टर इस बर्ड में आ जाएगा और फिर ये धीरे धीरे क्या होगा, ये बर्ड जो है ये इससे टूट जाएगा, पिंच ऑफ हो जाएगा या टूट जाएगा और ये बर्ड जो है ये वेसाइकल के रूप में टूट के साइटोप्लाज्म में आ जाएगा। अब यहां तक तो कहानी ठीक थी क्योंकि यहाँ पे इसका रिसेप्टर प्रेजेंट था, उसने उस प्रोटीन को बुलाया, फिर वो वेसाइकल्स का फॉर्मेशन किया, उस वेसाइकल्स के अंदर जाकर के छिप गए और उसके बाद साइटोप्लाज्म में चले आए। अब आप सोचो कि ये साइटोप्लाज्म में रिलीज हो गया, तो साइटोप्लाज्म में तो ढेरों सेल ऑर्गेनेल्स हैं, कई सेल ऑर्गेनेल्स हैं। ये कैसे पता करना है कि इस प्रोटीन को गोल्जी के पास ही जाना है? भाई ये किसी और के पास भी जा सकता है, तो नहीं जाएगा। अब इस साइटोप्लाज्म में भी फर्दर कुछ रिसेप्टर्स होंगे जो आएंगे, इसको बाइंड करेंगे और इसको क्या करेंगे, गोल्जी तक पहुंचाएंगे। फिर गोल्जी के मेम्ब्रेन पे भी इसके रिसेप्टर्स प्रेजेंट होंगे और वो उसको रिसीव कर लेंगे। रिसीव करने के बाद ये इसके क्या करेगा, मेम्ब्रेन से फ्यूज कर जाएगा और प्रोटीन को इसके अंदर रिलीज कर देगा। यही एक ओवरव्यू है जो हम आज की वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। यही इतनी चीजों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैं फिर से एक बार आपको बता दे रही हूँ कि हो क्या रहा है। आपके ल्यूमेन में वो प्रोटीन प्रेजेंट होगा, ईआर के ल्यूमेन में वो प्रोटीन प्रेजेंट है जिसको गोल्जी तक जाना है। ल्यूमेन से क्या होगा, मेम्ब्रेन पे उस प्रोटीन का रिसेप्टर प्रेजेंट होगा, वो रिसेप्टर उसको रिसीव करेगा, रिसीव करेगा, फिर यहाँ पे वेसाइकल्स का बनना स्टार्ट होगा और एक टाइम आएगा कि जब वेसाइकल पूरी तरीके से बन जाएगा तो जैसे हम पढ़ते हैं ना बर्डिंग, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बर्डिंग पढ़ते हैं कि बर्ड पहले बहुत छोटा होता है, फिर वो साइज में इंक्रीज करता है, जब वो अपना एक प्रॉपर साइज ले लेता है तो वो डीअटैच हो जाता है बॉडी से और टूट के गिर जाता है। सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी होगा। फिर ये वेसाइकल जो होगा ये इस मेम्ब्रेन से डीअटैच हो जाएगा, डीअटैच होकर साइटोप्लाज्म में आ जाएगा। फिर साइटोप्लाज्म में भी कुछ फर्दर रिसेप्टर्स प्रेजेंट होंगे, वो रिसेप्टर्स क्या करेंगे, इसको लेंगे और इसको लेके गोल्जी तक पहुंचाएंगे। ये तो एक बहुत सिंपल सी कहानी होगी मैम, बस यही था। नहीं, ये सुनने में इतना सिंपल लग रहा है, अभी चीजें और भी कॉम्प्लिकेटेड हैं। जब हम डिटेल, अभी जब आगे इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे तो हम बताएंगे क्यों, क्योंकि बहुत से प्रोटीन यहाँ पे ऐसे प्रेजेंट होंगे जो इनएक्टिव स्टेट में प्रेजेंट होंगे, वो पहले से एक्टिव नहीं होंगे, इनएक्टिव हैं। हमको पहले उनको एक्टिव करना पड़ेगा तब वो जा करके काम करेंगे। तो चलिए डिटेल में देखते हैं क्या क्या होता है।
तो प्रोटीन का ट्रांसफर करने के लिए हमने देखा है एक कैरियर या जो उस कैरियर को यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, वेसाइकल्स। हमें किसकी जरूरत पड़ रही है, एक वेसाइकल की जरूरत पड़ती है ईआर से गोल्जी तक प्रोटीन्स को ट्रांसफर करने में। क्या है, for transferring protein from ER to Golgi we need a vesicle. Vesicle की जरूरत पड़ती है और ये वेसाइकल क्या होता है, कहाँ बनता है, ईआर के मेम्ब्रेन पे। अभी मैंने बताया ना कि मान लीजिए ये एक ईआर है तो इसके मेम्ब्रेन पे ही इस वेसाइकल का फॉर्मेशन होना स्टार्ट होगा। तो हमें वेसाइकल की जरूरत है, तो जिस चीज की जरूरत है तो उसके बारे में भी जानेंगे ना कहाँ पे है, तो वो कहाँ पे बनेगा, वो वेसाइकल ईआर के मेम्ब्रेन में बनेगा। और यही वेसाइकल क्या करेगा, उस प्रोटीन को इसके ल्यूमेन में से लेगा और गोल्जी तक पहुंचाएगा। क्या करेगा, which contain protein and transfer it to the surface of Golgi, जो उसको गोल्जी के सरफेस तक पहुंचा देगा। क्लियर है? चलिए अब इसको करने के लिए कई स्टेप्स की जरूरत होगी। इस मैकेनिज्म को, ये जो पूरा एक मैकेनिज्म हो रहा है जिसको हम इतने शॉर्ट में देख ले रहे हैं, इस मैकेनिज्म को करने के लिए बहुत से स्टेप्स की जरूरत पड़ेगी, कई स्टेप्स बनेंगे। तो होगा क्या, the protein transfer from ER to Golgi completed in various step. सबसे पहला स्टेप क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ वेसाइकल्स। सबसे पहले क्या करना है, वेसाइकल का उस थैले को बनाना है जिस थैले में हम प्रोटीन को रख के ईआर से गोल्जी तक लेके जाएंगे। अगर हमें कोई सामान कहीं लेके जाना तो हम किसी चीज में रख के लेके जाएंगे ना, कैसा थोड़ी ना कहेंगे हम चल रहे हैं मेरे पीछे पीछे आओ। तो यहाँ पे क्या करना है, एक थैले में प्रॉपर रखेंगे प्रोटीन को और तब ईआर से गोल्जी तक ले जाकर के देंगे। तो सबसे पहला स्टेप इस थैले को खोजना। जब हमें घर पे कुछ ले आना, अरे यार किस में लेके जाएं, कोई पैकेट तो दो, पैकेट को खोजना शुरू करते हैं ना। तो यहाँ पे पैकेट को खोजना नहीं है, पैकेट बनेगा, यहाँ पे पैकेट को बनाना है। तो सबसे पहला स्टेप होगा फॉर्मेशन ऑफ वेसाइकल्स। दूसरा स्टेप क्या होगा, इस वेसाइकल को साइटोप्लाज्म में रिलीज करना। ये ईआर की मेम्ब्रेन पे वेसाइकल बन रहा है तो ईआर की मेम्ब्रेन पे बन के वही रह जाएगा तो काम तो चलना नहीं है, इसको गोल्जी तक जाना है तो उसके लिए सबसे पहले इसको ईआर को छोड़ना होगा। अगर हम कह रहे हैं कि भाई हमें किसी दूसरे से दोस्ती करनी है तो हमें क्या होता है ना कि पहले वाले को पहले वाले की दोस्ती तोड़नी होगी, तो पहले वाले की दोस्ती तोड़ेंगे तभी तो जाकर के दूसरे वाले से दोस्ती कर पाएंगे। तो यहाँ पर वही काम हो रहा है, इसको गोल्जी तक पहुंचने के लिए ईआर का साथ अब छोड़ना होगा। अब इसको ईआर से जितना फायदा था इसने ले लिया, ईआर से जितना भी इसको फायदा था इसने ले लिया। अब ये क्या करेगा, ये जाएगा गोल्जी के पास, क्योंकि अब दिख रहा है कि ओ अब वो मालदार पार्टी हमको उससे काम पड़ा है, तो उसके पास वो जाएगा। तो दूसरा स्टेप रहेगा इसका रिलीज होना साइटोप्लाज्म में या इसका डीअटैच होना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, या आप कह सकते हो pinch of vesicles from ER, membrane of ER, कुछ भी जो आपको कन्वीनियंस लगे आप कह सकते हो। फिर नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि जो वेसाइकल ईआर पे बना था वो ईआर से टूट तो गया, <coughs> लेकिन टूट के अगर साइटोप्लाज्म में ही रह जाए तो क्या फायदा होगा? नहीं होगा। तो अब इसको क्या करना है, साइटोप्लाज्म में से किससे फ्यूज करना है, गोल्जी के मेम्ब्रेन से। ये ईआर की एक मेम्ब्रेन थी, यहाँ पे ये वेसाइकल बना, ये वेसाइकल यहाँ से बनने के बाद दूसरे स्टेप में टूट के साइटोप्लाज्म में आया। अब ये जाएगा और मान लीजिए ये गोल्जी की मेम्ब्रेन हो गई, अब ये जाकर के इससे फ्यूज कर जाएगा। तो ये तीन स्टेप है, इन तीन स्टेप्स को हम डिटेल में देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टेप्स के बारे में बात करते हैं कि सबसे पहला स्टेप क्या है, फॉर्मेशन ऑफ वेसाइकल। तो मैं आपको बताई कि क्या होता है, ईआर है मान लीजिए ये, ये क्या है हमारा ईआर, ये ईआर का lumen and this is the ER membrane, और यहां पे रिसेप्टर प्रेजेंट है, ठीक है। अब इसके अंदर प्रोटीन है ल्यूमेन में, अब उस प्रोटीन का रिसेप्टर जो है वो घर में बैठा है कोई, उनका दोस्त गेट पे आकर के खड़ा है, तो भाई गेट पे आकर के दोस्त खड़ा तो दोनों का मिलन होना ही है। तो यहाँ पे वही चीज हो रही है, ये जो प्रोटीन यहाँ पे प्रेजेंट है ये क्या करेगा, ये जाकर के इस रिसेप्टर से फ्यूज कर जाएगा, रिसेप्टर ने उसको रिसीव कर लिया, ठीक। अब ये प्रोटीन रिसेप्टर के साथ मेम्ब्रेन पे आ गया, तो चलिए हाँ आ गया। अब जैसे ही ये प्रोसेस होती है, रिसेप्टर ने प्रोटीन को रिसीव किया, एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हुआ, रिसेप्टर प्रोटीन कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हुआ। तो जैसे ही ये फॉर्मेशन होता है वैसे ही बहुत ढेर सारे प्रोटीन्स होते हैं जो यहाँ आकर के बाइंड करना स्टार्ट कर देते हैं मेम्ब्रेन पे। उन सब में सबसे इंपॉर्टेंट एक प्रोटीन होता है जिसको हम कहते हैं, मे बी आपको ये विजिबल नहीं होगा, सबसे इंपॉर्टेंट एक प्रोटीन होता है जिसको हम कहते हैं सार वन। ये सार वन जो है ये दो तरीके से काम करेगा। एक तो ये सार वन जो है, या तो ये बंदा जीडीपी से कनेक्टेड रहे या तो ये बंदा जीटीपी से कनेक्टेड रहे। जब ये जीटीपी से कनेक्टेड रहेगा तो ये इनएक्टिव फॉर्म में रहेगा, और जब ये बंदा जीटीपी से कनेक्टेड रहेगा तो ये किस फॉर्म में है, एक्टिव फॉर्म में है।
ठीक है, क्या बात हुई है कि प्रोटीन ल्यूमेन में था, वो अपने रिसेप्टर से जाकर के बाइंड किया। जैसे ही वो रिसेप्टर से बाइंड कर रहा है तो ढेर सारे प्रोटीन्स हैं जो इस मेम्ब्रेन से आकर के बाइंड करना स्टार्ट करेंगे। उसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रोटीन है जिसको हम कहते हैं सार वन, और ये सार वन जो है ये जीटीपी के साथ भी रह सकता है और जीडीपी के साथ भी रह सकता है। लेकिन जब ये जीडीपी के साथ रहेगा तो ये इनएक्टिव फॉर्म में रहेगा, और जब ये जीटीपी के साथ प्रेजेंट रहेगा तो ये एक्टिव फॉर्म में रहेगा। तो यहाँ पे जो जी, सार वन आकर के बाइंड करता है वो जीडीपी वाला रहता है। तो जीडीपी वाला है तो कौन सा होगा? इनएक्टिव वाला। तो भाई इससे काम कराना है हमको, तो हम इसको इनएक्टिव स्टेट में तो छोड़ नहीं सकते, तो हमको इसको एक्टिव कराना पड़ेगा कि उठो उठो, तुम ही को काम करना है। ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है पड़े रहो सोए रहो कोई मतलब नहीं, नहीं, हमें इसको जगाना पड़ेगा कि तुम इनएक्टिव स्टेट में नहीं रह सकते हो। कैसे रावण जो था जब युद्ध हो रहा था रामायण वाला, तो जाकर के कुंभकर्ण को जगाया, क्योंकि कुंभकर्ण क्या थे, इनएक्टिव स्टेट में पड़े थे, लेकिन जब उनको उसकी जरूरत पड़ी तो उसको जगाया गया। तो उसी तरीके से क्या होता है कि ये <clears throat> सार वन जो है ये हमारे लिए इस टाइम कुंभकर्ण है, हमें इसकी जरूरत है, हमें इसको इनएक्टिव से एक्टिव में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और जब हमें इसको एक्टिव से इनएक्टिव में कन्वर्ट करना पड़ता है तो क्या होता है, <clears throat> एक तो ये सार वन जो है ना ये एटीपीज एक्टिविटी शो करता है। एटीपीज एक्टिविटी बोले तो क्या करेगा, एटीपी को कन्वर्ट कर देगा किसमें, एडीपी में। ये क्या करेगा, ये जीडीपी के साथ बाइंड करेगा। देखिए there are many proteins which help in the formation of vesicles. Vesicles के बनने में बहुत सी प्रोटीन होती हैं, बट जो इंपॉर्टेंट होती है SAR one is protein which is GTPase in activity that is convert GDP GTP into GDP. ये क्या होता है, एक जीटीपीएस एक्टिविटी शो करता है, सॉरी एटीपीएस नहीं जीटीपीएस, जो क्या करता है कि जीटीपी को जीडीपी में कन्वर्ट करता है। SAR1 present in inactive form that is SAR1 with GDP. Inactive form में है तो कहने का मतलब क्या है कि ये किसके साथ प्रेजेंट है, जीडीपी के साथ, क्योंकि जीटीपी के साथ प्रेजेंट हो जाएगा तो ये एक्टिव फॉर्म में हो जाएगा। अब हम कह दिए कि इसको हमको एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कराना है, तो इसको एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कराने के लिए एक भाई साहब हैं जो हमारी हेल्प करेंगे, वो होते हैं सार वन गेफ।
सार वन गैफ क्या है? सार वन गैफ एक एक्सचेंज प्रोटीन है, मतलब बहुत चालाक, ऐसा नहीं कि दानी टाइप से, त्यागी टाइप से नहीं है कि हम आएंगे और सिर्फ आपको दे देंगे आप ले लो, या स्वार्थी भी नहीं है, सेल्फिश भी नहीं है कि बस हमें दे दो दे दो। ये क्या करता है, कुछ देता है तो कुछ लेता है। और यही क्या करेगा, ये सार वन गैफ जो है, ये सार वन गैफ जो है, ये सार वन से आकर के बाइंड करेगा और इसके साथ जो जीडीपी बाइंड है, ये जीडीपी को लेकर के सार वन को जीटीपी दे देगा। नहीं क्लियर हो रहा है? एक मिनट, या इसी पे देख लेते। हमने कहा कि सार वन जो है ये किसके साथ है, जीडीपी के साथ। That means what कि ये इनएक्टिव स्टेट में है, ठीक है। लेकिन हमको इसको इनएक्टिव स्टेट में नहीं रखना है, हमको इसको एक्टिव स्टेट में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, इन एक भाई साहब हैं सार वन गैफ, ये एक एक्सचेंज प्रोटीन है, ये एक्सचेंज करता है, तो ये क्या करेगा, आएगा, ये बाइंड कर जाएगा किससे, सार वन जीडीपी से, ठीक है। ये इससे बाइंड कर गया, इससे बाइंड करके क्या करेगा, इसके पास ये जो जीडीपी है वो ये खुद ले लेगा और इसके पास ये जो जीटीपी रहेगा वो ये इसको दे देगा। कहेगा भैया तुम अपना जीडीपी हमको दे दो, हम अपना जीटीपी तुमको दे दे रहे हैं, ठीक, कुछ दो कुछ लो। जैसे क्या होता है, हमको जब किसी भरोसा करते एक हाथ से दो एक हाथ से लो, तो ये भी ऐसा ही कुछ काम कर रहा है, कह रहा है कुछ ले लो कुछ दे दो। तो दिया क्या इसने, जीडीपी दिया, और लिया क्या इसने, जीडीपी लिया। तो इसने इसको जीडीपी देके जीडीपी। अब ये जो सार वन है ये किस में कन्वर्ट हो गया, सार वन जीटीपी। नाउ ये क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा। अब ये किस फॉर्म में हो जाएगा, एक्टिवेटेड फॉर्म में। और ऐसा नहीं है कि एक ही सार वन आकर के बाइंड करेगा, कई सार वन आकर के बाइंड होंगे और सारे इनएक्टिव स्टेट में रहेंगे, तो उनको एक्टिव करने का यही फंडा है। इस तरीके से सब एक्टिव होते जाएंगे और आ आकर के ईआर की मेम्ब्रेन से जुड़ते जाएंगे, ठीक है। आ आकर के क्या करेंगे, ईआर की मेम्ब्रेन से जुड़ते जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। सार गैफ क्या है, ग्वानिन न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज फैक्टर। कैसा है, ग्वानिन न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज फैक्टर। मैंने अभी बताया कि गैफ क्या होता है, एक एक्सचेंज फैक्टर है। ये क्या करेगा, present at the membrane of ER, ER के मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट है और ये अटैच हो जाएगा किससे, सार वन से अटैच हो जाएगा। सार वन से जैसे ही अटैच होगा और ये सार वन को क्या कर देगा, एक्टिवेट कर देगा। कैसे एक्टिवेट कर रहा है, जीटीपी दे करके।
As SARGAF is exchange factor, जैसा कि हमने जाना कि सारएफ जो है वो एक्सचेंज फैक्टर है, it take GDP from SAR one, SAR one से जीडीपी को ले लेगा and attach GTP with SAR one, और जीटीपी को किससे अटैच करा, सार वन से किसको अटैच करा देगा, जीटीपी से अटैच करा देगा, जीटीपी को ले लिया, दे दिया। अब देखिए आप क्या है, एक और कहानी है। हमने कहा कि क्यों वो इनएक्टिव स्टेट में है तो काम नहीं कर रहा सार वन, क्यों एक्टिव स्टेट में आने के बाद ही काम कर रहा है? तो हमको पता है कि सार वन जो है ये जब इनएक्टिव स्टेट में है तो इसके जो एम्फीफिलिक साइड है, जो एम्फीफिलिक साइड है वो छिपा हुआ है। क्या है? वो छिपा हुआ है, वो एक्सपोज नहीं है, वो दिख नहीं रहा है। और जब तक एम्फीफिलिक साइड दिखेगा नहीं तब तक क्या होगा, वो काम करेगा नहीं। मतलब ये समझ लीजिए कि वो ढका हुआ है। तो जब ये सार वन जो होता है ये क्या करता है कि एक्टिव स्टेट में कन्वर्ट होता है, तो इसका जो एम्फीफिलिक साइट होता है वो एम्फीफिलिक साइट एक्सपोज्ड हो जाता है, खुल जाता है। और जो हमारी मेम्ब्रेन है ईआर की वो भी तो एम्फीफिलिक इन नेचर है। तो जब ये एक्टिव स्टेट में आने के बाद इसका एम्फीफिलिक साइड जो होता है वो एक्सपोज हो जाता है, तो वो क्या करता है ईआर के मेम्ब्रेन से तब इसको बाइंड कराने में हेल्प करता है, क्योंकि सार वन को क्या करना है, मेम्ब्रेन से बाइंड करके वेसाइकल का फॉर्मेशन कराना है। तो इसको बाइंड कराने के लिए इसका एम्फीफिलिक साइड ओपन होना चाहिए, एक्सपोज्ड होना चाहिए, क्योंकि वही तो जाकर के बाइंड करेगा। तो उसी को खोलने के लिए ये पूरा चक्रव्यूह रचा गया है। ये पूरी जो घटना हो रही है वो क्यों हो रही है, क्योंकि इसका एम्फीफिलिक साइड जो है वो ओपन हो जाए और ताकि वो जा करके मेम्ब्रेन से अटैच्ड हो जाए। अब क्वेश्चन आता है कि मैम एम्फीफिलिक होता क्या है, तो मैं नहीं बताऊंगी अभी कि एम्फीफिलिक क्या होता है, क्योंकि मैंने आपको बहुत ही अच्छे से बता रखा है कि एम्फीफिलिक का मतलब क्या होता है। इस बार आप हमको बताएंगे कि हाँ एम्फीफिलिक का मतलब क्या होता है। तो drop a comment in the comment box that what is the mean by amphiphilic, what do you mean by amphiphilic, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करना है, ठीक है। <clears throat> तो एम्फीफिलिक रीजन एक्सपोज हो जाएगा तो वो एम्फीफिलिक रीजन क्या करेगा, जा करके बाइंड कर जाएगा, ठीक। तो एम्फीफिलिक रीजन में जो हाइड्रोफोबिक जोन होता है वो स्पेशली जाकर के बाइंड करता है। Its hydrophobic region get bind with ER। उस एम्फीफिलिक के अंदर जो हाइड्रोफोबिक रीजन होगा वो जाकर के ईआर के मेम्ब्रेन से बाइंड करेगा, क्योंकि उस वो भी कैसा है, हाइड्रोफोबिक इन नेचर है, ठीक। फिर ऐसे ही पहले ही मैंने बताया कई सार वन प्रोटीन जो होंगे वो ईआर की मेम्ब्रेन से अटैच्ड हो जाएंगे। अब देखिए आप <clears throat> एक चीज आप देखिए, कि ये ईआर की मेम्ब्रेन थी, ठीक है। अब इस पे कई सार वन प्रोटीन्स आकर के अटैच्ड हो रहे हैं, ठीक है। और जैसे ही ये अटैच्ड होना स्टार्ट होंगे तो ऐसे बड लाइक एक सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी। और <clears throat> जैसे एक मिनट देखिए, ये ईआर की मेम्ब्रेन है, इस पे जब एक सार वन आकर के बाइंड हो रहा है तो ये क्या होगा, मेम्ब्रेन थोड़ा सा ऐसे बड लाइक बन जाएगा। फिर ऐसे ही करके कई आएंगे तो ये मेम्ब्रेन जो होगा ये ऐसा करके एक बड लाइक सिचुएशन बना लेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ढेर सारे क्या प्रेजेंट हैं, सार वन। अब सार वन जब ढेर सारे प्रेजेंट हो जा रहे हैं तो ये क्या कर ले रहे हैं, ये एक इनर लेयर का फॉर्मेशन कर ले रहे हैं। ये पूरा मिलाकर के एक लेयर बन जाएगा, लेकिन हम इसको कहेंगे कि ये इनर लेयर का फॉर्मेशन हो रहा है। और इनर लेयर का फॉर्मेशन अभी भी नहीं होगा। ये सार वन जब आकर के इससे बाइंड होगा ना तो इस पे दो एडाप्टर प्रोटीन आकर के बाइंड होंगे। जैसे एक सार वन बाइंड हुआ तो एक सार वन से दो एडाप्टर प्रोटीन बाइंड होंगे, सेक 23 एंड सेक 24। क्या? सेक 23 एंड सेक 24। एक सार वन जब आकर के बाइंड होगा तो दो और एडाप्टर प्रोटीन आएंगे, सेक 23 एंड सेक 24, वो आकर के क्या करेंगे, उस पर बाइंड होंगे और ऐसे ही करके एक इनर लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये सार वन बाइंड हो रहा है, एक सार वन बाइंड हो रहा है तो दो एडाप्टर प्रोटीन हो रहे हैं जो सेक 23 एंड 24 है। फिर एक सार वन आकर के बाइंड होगा, फिर ये दोनों आकर के बाइंड होंगे। ऐसे ही करते करते आपकी पूरी एक लेयरिंग बन जा रही है और हम कहेंगे कि इनर लेयर का या इनर कोट का फॉर्मेशन हो गया, वेसाइकल के इनर कोट का फॉर्मेशन हो गया। और यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे वो रिसेप्टर और उसका प्रोटीन प्रेजेंट है। जैसे मान लीजिए कि ये एक इनर लेयर का फॉर्मेशन हो गया और यहाँ पे रिसेप्टर और उसका प्रोटीन प्रेजेंट है। अब हमें आगे का काम करना है, तो पहले इतना देख लेते हैं फिर क्या होगा। Many SAR1 protein get attached with ER membrane. कई सार वन प्रोटीन जो है वो ईआर की मेम्ब्रेन से अटैच्ड होते जाएंगे होते जाएंगे। तो फॉर्मेशन ऑफ इनर कोट, जब सार वन अटैच्ड होगा तो क्या होगा, two adapter protein SEC 23 and 24 get bind with SAR1। तो दो एडॉप्टर प्रोटीन आएंगे सेक 23 एंड सेक 24, ये आकर के क्या करेंगे, सार वन से बाइंड होना स्टार्ट कर देंगे। और due to this a structure form called inner coat, जिसकी वजह से एक स्ट्रक्चर बन जाएगा और स्ट्रक्चर को हम क्या कह रहे हैं कि इनर कोट बन गया, इनर कोट का फॉर्मेशन हो गया।
अब भैया इनर कोट बन गया, उसके अंदर प्रोटीन और उसके रिसेप्टर्स प्रेजेंट हैं ही। अब हमको क्या करना है, एक आउटर कवरिंग बनाना है। एक आउटर कवरिंग बनाना है तो और कुछ लोगों की जरूरत पड़ेगी, तो चलिए और भी कुछ लोगों की जरूरत कर लेते हैं। तो वो भी इन्हीं से रिलेटेड होंगे, इन्हीं के खून खानदान के हैं। वो होगा सैक थर्टीन एंड सैक थर्टी वन। क्या? सैक थर्टीन एंड सैक थर्टी वन। अब आप ये देखो, after that coat protein sac thirteen and sac thirty one attached with them. मैंने कहा कि जब ये वेसाइकल्स का फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पे सार वन आकर के अटैच हो रहे हैं, तो हर सार वन से दो दो एडॉप्टर प्रोटीन्स आकर के अटैच हो रहे हैं, सैक ट्वेंटी थ्री एंड सैक ट्वेंटी फोर। तो जब ये अटैच हो जा रहे हैं तो एक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जा रहा है जिसको हम कह रहे हैं इनर कोट बन गया। अब क्या होगा, कुछ और कोट प्रोटीन है जिनका नाम है सैक थर्टीन एंड सैक थर्टी वन। अब ये दोनों कोट प्रोटीन होंगे जो आएंगे और इस पे अटैच्ड होना स्टार्ट कर देंगे वो भी, ठीक है। अब वो भी आ रहे हैं और इससे जुड़ना शुरू कर देंगे। जब वो जुड़ जाएंगे तो आउटर लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब क्या बन जाएगा, आउटर लेयर बन जाएगी। अभी तक तो खाली इनर लेयर बनी थी, अब क्या बनेगा, आउटर लेयर भी बन जाएगा। और जब सारी चीजें बन गई, इनर लेयर बन गया, आउटर लेयर बन गया, सब कुछ बन गया, तो हम कहते हैं अब वेसाइकल जो है वो पूरी तरीके से बन के तैयार हो गया है। और सिचुएशन कैसी आ जाएगी कि ये ईआर का मेम्ब्रेन है और ऐसे एक वेसाइकल इस पे बन गया है, ठीक है। क्या होगा, ईआर की मेम्ब्रेन है और उस पे एक वेसाइकल्स आकर के बन गए हैं। आप ये देखो, गैप आया, जीडीपी जीटीपी वाला काम कर रहा है, तो जीडीपी को हटाएगा, जीटीपी को दे देगा। जीटीपी जब आ जाएगा तो ये इससे बाइंड होना स्टार्ट करेंगे। फिर आप देखो उस पर और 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 सब आकर के बाइंड होना स्टार्ट कर रहे हैं। फिर ये देखिए एक इनर लेयर और आउटर लेयर का जो फॉर्मेशन है वो होना स्टार्ट हो जाएगा और वेसाइकल बडिंग जो है वो हो जाएगी, ठीक है। वेसाइकल बडिंग जो है वो हो जाएगी। सब आ रहे हैं और पूरा आपका एक वेसाइकल ऐसे ही बन जाएगा, ठीक है। अब हमने क्या कहा था, सबसे पहले हमें क्या करना है, वेसाइकल का फॉर्मेशन करना है। बन गया वेसाइकल। अब वेसाइकल को क्या कराना है, फॉर्मेशन कराने के बाद उसको साइटोप्लाज्म में कहना है कि अब जाओ, हमारी तुम्हारी दोस्ती यहीं तक थी, हमारा तुम्हारा साथ यहीं तक था, इसके आगे हम तुमको नहीं जानते, तुम हमको नहीं जानते, जाओ भैया अलविदा। अब क्या होगा, ईआर के मेम्ब्रेन से ईआर का जो मेम्ब्रेन था इस पे ये जो वेसाइकल बना है, ये वेसाइकल इस मेम्ब्रेन से टूट करके कहाँ आ जाएगा? साइटोप्लाज्म में आ जाएगा। कहाँ आ जाएगा? साइटोप्लाज्म में। तो जैसे ही आउटर कोट बनेगा, pinch off situations occur and vesicle get release in the cytoplasm. जब आउटर कोट का भी फॉर्मेशन हो जाएगा तो पिंच ऑफ मतलब उससे टूट के गिरेगा, एक टूट के गिरने वाली सिचुएशन आ जाएगी, क्योंकि वो बहुत अब हैवी हो गया, इतने लोग आकर के उससे लटकते गए लटकते लटकते गए, अब वो हैवी हो गया, वो टूट के गिर जाएगा। गिरने के बाद वो कहाँ गिरेगा? वो साइटोप्लाज्म में गिरेगा। तो आप सोचो, अब अपने दिमाग में इमेजिन करो कि कैसा स्ट्रक्चर साइटोप्लाज्म में गिरा होगा। तो कैसा स्ट्रक्चर गिरा होगा, अगर आप नहीं इमेजिन कर पा रहे हो तो हम कर लिए, हम आपको बताते हैं। ये हमारी प्रोटीन हो गई, यार उधर ना बहुत दूर पड़ जाएगा, इधर ही बना लेते हैं, पास रहेगा। अब आप देखो, ये हमारी प्रोटीन हो जाएगी, ये इस प्रोटीन का रिसेप्टर प्रेजेंट है। फिर क्या हो रहा है कि यहाँ पे सेक वन प्रेजेंट है, सेक सार वन, सॉरी सार वन के ऊपर सेक 23, 24 प्रेजेंट है। अब इस सेक 23, 24 के ऊपर भी तो प्रेजेंट हैं महानुभाव 13 और 31, सेक 13 और 31, ठीक है। तो ऐसा हमें कुछ मिल जाएगा, अंदर प्रोटीन और उसका रिसेप्टर, उसके ऊपर एक इनर कवरिंग, उसके ऊपर एक आउटर कोटिंग, ऐसा एक स्ट्रक्चर हमको मिल गया। तो जब ये ऐसा स्ट्रक्चर साइटोप्लाज्म में आकर के गिरता है तो क्या होता है, यहाँ पे एक धागे धागे जैसा स्ट्रक्चर आकर के इससे जुड़ना स्टार्ट होता है। क्या होता है, एक धागे धागे जैसा स्ट्रक्चर जो होगा वो आकर के इस वेसाइकल से जुड़ना स्टार्ट करेंगे, और इस धागे को हम क्या कहते हैं, इस धागे को हम कहते हैं we snares. इससे क्या आकर के जुड़ना होगा, we snares आकर के जुड़ना स्टार्ट करेंगे। ठीक, क्या होगा, as the outer coat from pinch off situations occur and vesicles get releases in the cytoplasm, vesicles जो है वो साइटोप्लाज्म में रिलीज हो गए। Thread like structures called V snares, एक धागे की तरह स्ट्रक्चर होंगे जिनको हम we snares कह रहे हैं, अटैच विथ these vesicles. वो क्या करेंगे, इस वेसाइकल से अटैच होना स्टार्ट करेंगे। और जब ये we snares इस वेसाइकल से अटैच होना स्टार्ट करेंगे तो साइटोप्लाज्म में एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है जिसको हम कहते हैं आर ए बी प्रोटीन। क्या कहते हैं, R A B protein. ये आर ए बी प्रोटीन क्या होगा, ये भी साइटोप्लाज्म में इनएक्टिव स्टेट में प्रेजेंट होगा। बोले तो किसके साथ प्रेजेंट होगा, तो ये किसके साथ प्रेजेंट होंगे भाई साहब, जीडीपी के साथ प्रेजेंट होंगे। और कैसे होंगे, ये भी इनएक्टिव स्टेट में प्रेजेंट होंगे। लेकिन अब हमें क्या करना है, हमें इनको भी एक्टिव कराना है कि उठो, आ गया है जिसको आना था, इसको तुमको पहुंचाना है वहां तक। तो फिर हम क्या करेंगे, इसको भी स्टार्ट मतलब एक्टिव कराना स्टार्ट करेंगे। तो जैसे वो अपने गिफ्ट प्रोटीन से अटैच होके एक्टिव हुआ था, उसी तरीके से इसके पास भी कौन आएगा, आर ए बी के पास कौन आएगा, वही ग्रिफ, गिफ्ट, गिफ्ट प्रोटीन, प्रोटीन्स ही आएंगे। और ये गिफ्ट प्रोटीन्स क्या करेंगे, फिर से वही काम करेंगे, जीडीपी को लेकर के जीडीपी को दे देंगे और कहेंगे कि जा जी ले अपनी जिंदगी, ठीक। The RAB proteins also present in cytoplasm in inactive form. जो चीज मैंने अभी बताया वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि RAB जो है वो भी साइटोप्लाज्म में इनएक्टिव फॉर्म में ही प्रेजेंट रहेगा। एंड और इसके साथ क्या होगा, ये जो RAB है, अच्छा आप सोचो कि घर में अगर कोई सोता रहे तो ठीक है, हम, हमें कोई टेंशन नहीं है, हमें पता है कि चलो भैया अभी तो सो रहा है तो कहीं जा नहीं सकता है, आने वाले हैं मेहमान, वो आएंगे तो इसको हम जगा देंगे तो उन्हीं की सेवा करेगा, अभी जगा देंगे तो क्या पता कहीं भग जाए, कहीं घूमने निकल जाए। तो वही कहानी इसके साथ भी है। आरएबी जो है वो as it is inactive form में ही प्रेजेंट रहता है, इसको एक्टिव फॉर्म में नहीं कन्वर्ट करते हैं कि ऐसा ना हो कि ये काम करने के पहले ही कहीं निकल ले। और इस चीज के लिए इनके पापा ने इनका एक पर्सनल बॉडीगार्ड रखा है, उस पर्सनल बॉडीगार्ड का नाम है जी डी आई प्रोटीन। इनके पापा ने इनके लिए एक पर्सनल बॉडीगार्ड रखा है कि भैया तुम्हें देखते रहना है कि ऐसा ना हो कि जग के भाग ले ये कहीं। मेहमान आ रहे हैं, मेहमान कौन है, हमारे वेसाइकल्स, मेहमान आ रहे हैं, जब मेहमान आएंगे तो इनको जगाना है, उसके पहले इनको नहीं जगाना है, इनको तुमको सुलाए रखना है, मतलब इनएक्टिव फॉर्म में ही रखना है। तो ये जो जीडीआई प्रोटीन है, इस जीडीआई प्रोटीन का नाम होता है रैब जीडीपी डिसोसिएशन इनहिबिटर। मतलब कि ये इसको इनहिबिट करके रखता है कि किसी से जुड़े ना, मतलब कि ये इससे टूट के अलग ना हो, क्योंकि ये जब तक इससे जुड़ा रहेगा तो ये इनएक्टिव फॉर्म में और साइटोप्लाज्म में सॉल्युबल फॉर्म में प्रेजेंट रहेगा। साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहना तो सॉल्युबल फॉर्म में रहना ही होगा। तो इसको इनएक्टिव फॉर्म में रखने के लिए और सॉल्युबल फॉर्म में रखने के लिए ये जीडीपी, जीडीआई जो है वो इससे जुड़ा रहता है। लेकिन जब वेसाइकल्स आते हैं, उनसे व्हील स्नेयर्स जुड़ जाते हैं, तो उसके बाद क्या होता है, इस आरएबी के साथ क्या होता है कि अब इस आरएबी को ही वो काम करना है कि इसको क्या करना है, उस वेसाइकल्स को गोल्जी तक पहुंचाना है। नहीं तो भाई साइटोप्लाज्म में तो इतने सेल ऑर्गेनेल्स हैं, वो कहीं भी चला जाएगा। अगर हम किसी कॉलोनी में आ रहे हैं, हमें पर्टिकुलरली पता नहीं है कि हमें किसके घर जाना है, तो हम किसी के भी घर जा सकते हैं कि भैया नॉक नॉक खोलो हम आ गए। तो ऐसा नहीं करना है। ये आरएबी जो है इसी की ये जिम्मेदारी है, इसको बताया गया है कि तुम्हें ही क्या करना है, उस वेसाइकल को गोल्जी तक पहुंचाना है। तो इसी को यही ये डिसाइड करता है कि वो कहाँ जाएगा। तो इसको डिसाइड करने के पहले इसको तो एक्टिव स्टेट में आना पड़ेगा ना, पहले नींद से तो जागना पड़ेगा, तब तो ये कुछ कर सकता है। तो इसको नींद से जगाने के लिए वही कौन करते हैं, गिफ्ट जो होता है वो आता है, वो आरएबी से जुड़ता है और वो एक्सचेंज फैक्टर है। तो वो जीडीपी को लेकर के, जीटीपी को दे करके आरएबी को जो है एक्टिव स्टेट में कन्वर्ट कर देता है। और जैसे ही ये आरएबी जो होता है वो एक्टिव स्टेट में होता है, ये फटाक से जाता है और वेसाइकल से हमारे बाइंड कर जाता है। क्या करेगा, वेसाइकल से बाइंड कर जाएगा, जा करके वेसाइकल से बाइंड कर जाएगा। जब ये इस वेसाइकल से जाकर के बाइंड करता है तो आपको मैं बता दूं कि ये जो मेम्ब्रेन थी वेसाइकल में, ईआर की भी तो मेम्ब्रेन है, ये ईआर की मेम्ब्रेन के पास कुछ ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो काइनेज एंजाइम, मतलब कुछ प्रोटीन काइनेज एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। इन प्रोटीन काइनेज एंजाइम का काम क्या होता है, इन प्रोटीन काइनेज एंजाइम का काम होता है फॉस्फोराइलेशन ऑफ प्रोटीन्स। ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, they are responsible for phosphorylation of proteins. अब ये यहाँ पे क्या करते हैं, प्रोटीन्स का फॉस्फोराइलेशन कराना स्टार्ट कर देते हैं। तो जब ये यहाँ पे प्रोटीन्स का फॉस्फोराइलेशन कराना स्टार्ट करेंगे तो आप पिछला वाला स्ट्रक्चर याद करो <coughs> कि मैंने कहा था कि ये प्रोटीन प्रेजेंट होगा, यहाँ पे उसका रिसेप्टर प्रेजेंट होगा, यहाँ पे सार वन प्रेजेंट है और यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा कि सार वन के ऊपर जो दोनों सेक ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर जुड़े थे उसके ऊपर क्या है थर्टीन और थर्टी वन जुड़े हैं। तो जो आउटर कोट का फॉर्मेशन हुआ था, जब ये इससे जाकर के जुड़ता है तो ये जो इंडोमेम्ब्रेन की वॉल इसके अंदर है उसके पास जो प्रोटीन काइनेज एंजाइम है ये फॉस्फोराइलेशन कराना स्टार्ट करते हैं और ये प्रोटीन्स जो हैं ये इससे डिसोसिएट होना स्टार्ट हो जाती हैं, मतलब अलग होना स्टार्ट हो जाती हैं, क्योंकि अब इनका काम नहीं है, इनका काम था वेसाइकल्स को वहां से निकलवाना, तो ये उस पर जुड़ जुड़ करके उसको भारी बना करके वहां से निकलवा दी, लेकिन अब ये सारी एज it is Golgi में नहीं जा सकती हैं, तो अब इनको हटाना भी होगा। बहुत स्वार्थी है, देखो कितना मतलबी है, जब काम था तो बुलाया आओ आओ मेरे पास आओ, और जब काम हो गया तो चलो निकलो, अब अब तुम्हारा काम नहीं है। तो अब ये क्या करेगा, उसको निकालना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो It phosphorylate all the proteins present at vesicles. ये क्या करेगा, सारी जो प्रोटीन्स हैं यहाँ पे जो वेसाइकल्स पे सारी प्रोटीन्स प्रेजेंट थी उन सबको फॉस्फोराइलेट करा देगा एक्सेप्ट सार वन, जो कि सबसे पहले जो सार वन आकर के जुड़ा था इसको छोड़ देगा, ठीक है, इसको छोड़ देगा, due to which disassembly of proteins occurs except SAR one, जिसकी वजह से प्रोटीन्स का डिसअसेंबली हो जाता है, किसको छोड़ करके, सार वन को छोड़ करके बाकी सारे जितने हैं वो डिसअसेंबल हो जाते हैं, ठीक। अब आप देखो क्या होगा। अब हमारे पास पहले तो क्या एक हैवी सा खूब बढ़िया सा वेसाइकल प्रेजेंट था, अब हमारे पास क्या है, सिर्फ ये प्रोटीन्स हैं, उसका ये रिसेप्टर है और ये ईआर की मेम्ब्रेन है, इसके ऊपर कौन है, सार वन अटैच्ड है, ठीक है। कहाँ ऐसे कुछ मुझे कई दिख रहे थे, अब बस इतना है। अब यहाँ पे क्या होगा, some receptor proteins are present at the membrane of Golgi. अब इसको गोल्जी के पास जाना है, तो भैया गोल्जी के पास भी तो कुछ ऐसा होना चाहिए ना, तो गोल्जी के पास क्या होगा, कुछ रिसेप्टर्स प्रेजेंट होंगे, गोल्जी की मेम्ब्रेन पे भी कुछ रिसेप्टर्स होंगे, और ये रिसेप्टर्स क्या करते हैं, ये रिसेप्टर किसको पहचानते हैं, ये इस वेसाइकल को नहीं पहचानते हैं, ये किसको पहचानते हैं, ये आर ए बी को पहचानते हैं, जो आर ए बी आकर के इस मेम्ब्रेन से जुड़ा हुआ है। ये इस वेसाइकल को नहीं पहचानते हैं, ये क्या करते हैं, इस आर ए बी को पहचानते हैं, ठीक है। जब आदमी मान लीजिए वो प्रॉपर्टी खरीदते हैं हम या घर वर खरीदते हैं, तो कैसे एक मीडियोकर होता है, तो क्या होता है, जो प्रॉपर्टी ओनर होता है वो जो खरीदने गया उसको नहीं पहचानता है, कस्टमर को नहीं जानता है, वो मीडियोकर को जानता है। तो वही काम यहाँ पे भी हो रहा है। ये जो गोल्जी पे रिसेप्टर प्रेजेंट है वो इस वेसाइकल को नहीं जान रहा है कि ये मेरे पास आने वाला है, ये किसको जान रहा है, इस ये आर ए बी प्रोटीन को जान रहा है, क्यों, इसी के ये तो मेरा दोस्त है, तो ये क्या करेगा, आ करके इस आर ए बी से बाइंड कर जाएगा। और जब ये आकर के इस बाइंड करता है तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं टेथरिंग प्रोसेस, टैगरिंग प्रोसेस, ठीक है। ये क्या करेगा, आकर के इससे बाइंड होता है, इसको हम कहते हैं टैगरिंग। अब जब ये इससे बाइंड कर जाएगा तो हम जब अपने दोस्तों से मिलते हैं ना, रोड पर कहते हैं अरे यार चलो ना दो मिनट के लिए घर चलते हैं, अरे यार चलो नाश्ता पानी करके चले आना, अरे दो यार एक कप चाय ही पी लेना। तब ये भी यही काम करना स्टार्ट करेगा, इस आर ए बी को खींचना स्टार्ट करेगा, चलो मेरे घर चलो, अरे आओ चलो मेरे घर चलो। आर ए बी कहेगा नहीं नहीं जाएंगे, कहेगा नहीं नहीं मेरे घर चलो, दो मिनट से चलो, प्लीज चलो प्लीज चलो। तो वही काम ये क्या करेगा, रिसेप्टर जो होता है आर ए बी से करता है और उसको गोल्जी की तरफ खींचना स्टार्ट करता है कि आओ आओ, ठीक है। और इस प्रोसेस को हम कहते हैं डॉकिंग। ये जो आरएबी का रिसेप्टर आरएबी से बाइंड करके वेसाइकल्स को, क्योंकि आरएबी से तो वेसाइकल्स भी जुड़ा हुआ है, उसको अपनी तरफ जो खींचता है तो उसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डॉकिंग। उसके बाद जैसे ही ये इसको खींचते खींचते इस मेम्ब्रेन के पास लेकर के आएगा, as the vesicle come closer to the receptor, Activated some other kinase protein due to which all the coat proteins get released. तो अभी तक तो सारवन की बड़ी इज्जत थी कि हमने सबको भगाया, तुमको नहीं भगाया, लेकिन जैसे ही ये इस मेम्ब्रेन के पास पहुंचेगा तो कुछ और काइनेज एंजाइम्स जो होंगे वो एक्टिवेट हो जाएंगे और वो सार वन की भी छुट्टी कर देंगे। तो शायद तुम भी निकलो, तो अब जाओ, अब तुम्हारा भी काम नहीं है हमको, अब तुम भी निकलो। और वो क्या करेगा, सारे प्रोटीन्स को डिसअसेंबल कर देगा। ठीक है, सारे कोट प्रोटीन जो होंगे वो डिसअसेंबल हो जाएंगे। अब पहला स्टेप क्या था, वेसाइकल का फॉर्मेशन होना। वेसाइकल का फॉर्मेशन हमने करा लिया। फिर दूसरा था कि उसको साइटोप्लाज्म में देना, तो साइटोप्लाज्म में गया, साइटोप्लाज्म में इतनी घटनाएं हुई जिससे वो क्या हुआ, उसके मेम्ब्रेन तक पहुंच गया है। अब जब आप किसी के दरवाजे तक पहुंच जाओगे तो आपको घर के अंदर भी तो आना है, तो उससे हाय हेलो भी करना होगा, दोस्ती करना होगा। तो ना थर्ड स्टेप is fusion. अब क्या होगा, फ्यूजन होगा इस वेसाइकल का गोल्जी के मेम्ब्रेन से। अब इस वेसाइकल का गोल्जी के मेम्ब्रेन से फ्यूजन होगा तो क्या होगा, as the Golgi membrane, at the Golgi membrane three to four T snares present. आपको याद होगा कि हमारे वेसाइकल्स में अभी क्या प्रेजेंट है, थ्रेड लाइक कुछ स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट हैं जिनको हम we snares कह रहे हैं। और जब ये गोल्जी के पास पहुंचा है तो गोल्जी के मेम्ब्रेन पे क्या होगा, कुछ टी स्नेयर्स प्रेजेंट हैं। क्या प्रेजेंट है, कुछ टी स्नेयर्स प्रेजेंट हैं। तो ये टी स्नेयर्स क्या करेंगे, ये टी स्नेयर्स इस वी स्नेयर्स को पहचानते हैं। टी स्नेयर्स जो हैं वो इस वी स्नेयर्स को पहचानते हैं कि ओ ये है मेरा दोस्त। तो टी स्नेयर्स क्या करेंगे, वी स्नेयर्स से बाइंड कर जाएंगे और क्या करेंगे, इस वेसाइकल्स को मेम्ब्रेन के अंदर खींच लेंगे कि अच्छा अच्छा तुम आ गए, आओ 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 यार बैठो। तो वो क्या करेगा, टी स्नेयर जो है we snare को पहचानेगा और मेम्ब्रेन के अंदर उसको खींच लेगा। जैसे ही जो वेसाइकल है ये मेम्ब्रेन से फ्यूज होगा तो क्या होगा, ये वेसाइकल, अब सोचो आप इस मेम्ब्रेन पे गया, इस मेम्ब्रेन पे जा करके जब ये फ्यूज होगा तो यहाँ पे ऐसे रास्ता बन गया, ये इसको फ्यूज कर दिया, तो इसमें ये जो प्रोटीन था वो अपने रिसेप्टर के साथ कहाँ आ जाएगा, गोल्जी के अंदर आ जाएगा। कहाँ आ जाएगा, गोल्जी के अंदर आ जाएगा और जो प्रोटीन है वो उसमें रिलीज्ड हो जाएगा। ठीक, और जैसे ही अब आप क्या कह रहे हो कि ये, ये गोल्जी की मेम्ब्रेन है, अब इसमें प्रोटीन और उसके रिसेप्टर्स आकर के प्रेजेंट हो गए। तो हमें काम किसका है, हमें काम तो सिर्फ प्रोटीन का है, रिसेप्टर का क्या करें। तो अब क्या करेंगे, after release of protein in Golgi lumen, जैसे ही गोल्जी के ल्यूमेन में प्रोटीन पहुंचेगा, अनदर प्रोटीन कॉल्ड एनएसएफ, एक एनएसएफ फैक्टर आएगा, वो आएगा और वो क्या करेगा, इस वी स्नेयर्स को, टी स्नेयर्स को सबको सेपरेट कर देगा।
इसका जो रिसेप्टर है उसको सेपरेट कर देगा, जो इसमें we snares T snares जुड़े हुए हैं, जो we snare T snares के बीच में दोस्ती हुई है, ये एनएसएफ आएगा एकदम उसके बीच में विलन बनकर के तोड़ो दोस्ती नहीं चाहिए, वो क्या करेगा, दोस्ती को वहां पे तोड़वा देगा we snare और टी स्नेयर्स की एनर्जी को। लेकिन भाई किसी की दोस्ती तोड़नी तो आपका एनर्जी तो चाहिए ही होगी, तो ये एनएसएफ क्या करेगा, एनर्जी का यूज करेगा और इनकी बॉन्डिंग को तोड़ देगा। और इस तरीके से हमने देखा कि हमारा जो प्रोटीन था वो ईआर से कहाँ आ गया, ईआर के ल्यूमेन से कहाँ आ गया, गोल्जी के ल्यूमेन में आ गया। हमें कराना यही था, हमारा टारगेट क्या था, हमारा टारगेट भी यही था कि जो हमारा प्रोटीन है उसको हम ईआर के ल्यूमेन से गोल्जी के ल्यूमेन में ट्रांसफर करा दें। तो ये था पूरा protein targeting of ER to Golgi. Next video में हम किसी नेक्स्ट के बारे में बात करेंगे, तब तक के लिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।